रामधारी गुप्ता प्रतलेखन संख्या चार सभापती महोदे सरकार ने कई क्रसी फार्म खोले हैं क्या ये फार्म गाटे में नहीं चल रहे हैं अगर सारे घर्च जोड दिये जाएं बड़े बड़े अधिकारियों के वेतन जोड दिये जाएं तो पता चलेगा कि सारे ये क्रसी फार्म गाटे में चल रहे हैं क्या इसी तरह से आप सारे किसानों को गाटे पर खेती करने के लिए मजबूर करेंगे जिस छेत्र से मैं आता हूँ वहां एक पुल बना है मैंने दस वर्स तक अपनी विधान सभा मैं इस पुल के लिए कोशिस की है जिस दिन से मैं यहां आया हूँ बराबर उसकी चर्चा करता आ रहा हूँ बराबर कोशिस कर रहा हूँ मैं कहता हूँ कि गंगा पर वह पुल बने उस पुल को बनाने का आस्वासन भी मिला था एक प्रस्न के लिखित उत्तर में यह जबाब दिया गया था यह कहा गया था कि इसको हाथ में लिया जाएगा अब मालूम हुआ है कि उस योजना को उठा कर ताक पर रख दिया गया है और यह पुल नहीं बनेगा इन लोगों ने क्या कसूर किया है यह मैं आप से जानना चाहता हूँ हमारे छेत्र के लोगों ने पाकिस्तान की लड़ाई में सरकार को हर तरह का सहयोग दिया था हर तरह की सहायता दी थी हमारे यहां के नौजवान भी मोर्चे पर जाकर डटे जिस समय पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध चल रहा था तो कहीं कोई बात नहीं थी अन्न की कमी कहीं नहीं थी अन्न की कमी भी हमारे विरोधी साथी पैदा करते हैं जो यह चाहते हैं कि सरकार असफल हो जाए ये लोग जो कहते हैं उसको आप समझें एक तरफ तो हमारे मित्र की बात है जो देश के बड़े बड़े सहरों में दंगे करवाते हैं दूसरी तरफ हम हैं जो की इनकी बातों को नहीं समझ पाते इनको सब ही वे लोग मिल जाते हैं जो बेकार होते हैं या जो दंगे करवाने के लिए उत्सक हैं इसलिए सरकार का इन सारी चीजों की तरफ दिहान जाना चाहिए और उसको सोचना चाहिए कि क्या तरीका इन सब से बचने का हो सकता है एक ही तरीका हो सकता है कि इस देश में हर आदमी को काम मिले देहात में लोगों को करने के लिए काम मिले और खादी कमीशन की जो योजना है और जो की एक अच्छी योजना है वह ठीक तरह से चले सोभाग्य से मैं आर्य समाज संगठन से संबंध रखता हूं